तो हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। और आज के वीडियो पे हम लोग बात करेंगे रिसेप्टर ऑक्यूपेशन थ्योरी पे। ओके, इसमें हम लोग समझेंगे कि receptors के बारे में कि receptors क्या होते हैं एंड उसका एक्शन, उसका मैकेनिज्म, सारा कुछ हम इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप समझते हैं रिसेप्टर। रिसेप्टर क्या होता है कि रिसेप्टर एक ऐसा मैक्रोमोलिक्यूल है जो कि कहाँ कहाँ पर प्रेजेंट रहता है, सेल के आउटर सरफेस पे भी प्रेजेंट रहता है और सेल के अंदर भी प्रेजेंट रहता है, है ना। और रिसेप्टर पे क्या होता है, कोई ड्रग मॉलिक्यूल आ करके बाइंड करता है और रिसेप्टर क्या दिखाता है, अपना रेस्पॉन्स शो करता है। तो यही हमने आज तक जाना था रिसेप्टर के बारे में और आज इसी के बारे में डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले क्लार्क नाम का एक इंसान था जिसने कि 1937 में प्रोपाउंड मतलब दिया था थ्योरी ऑफ ड्रग एक्शन, कि ड्रग का एक्शन किस तरह से होता है। ठीक है, कि ड्रग जो है वो पहले क्या करेगा, जाएगा रिसेप्टर के साथ बाइंड करेगा और फिर ड्रग और रिसेप्टर का एक कॉम्प्लेक्स बनेगा जिससे कि क्या होगा, एक्शन प्रोड्यूस होगा। ओके, तो फिर क्या होता है हमारा, इस तरह से एक्शन होता है। उसने यही क्लार्क नाम के इंसान ने थ्योरी दिया था based on the occupation of receptor. Occupation of receptor मतलब रिसेप्टर किस तरह से वर्क करता है। अलग अलग ड्रग्स के अलग अलग receptors होंगे और अलग अलग उसका फंक्शन होगा, है ना। कि जैसे कोई सेंसरी रिसेप्टर है, वो क्या करेगा, हमारा मैसेज को ट्रांसफ़र करेगा, जो कि जैसे कि हीट का अलग होगा, अलग अलग जगह पे अलग अलग receptors प्रेजेंट होते हैं। ओके, तो फिर इसमें क्या है इसका डेफिनेशन कि occupation of receptor is essential, लेकिन सिर्फ रिसेप्टर का ही होना ज़रूरी नहीं है रिस्पॉन्स दिखाने के लिए। ओके, क्योंकि रिसेप्टर क्या है, एक जगह है, बस एक जगह है जहाँ पर कहाँ होता है, जैसे रिसेप्टर क्या है, एक रूम है जहाँ पर कोई काम हो सकता है, बट सिर्फ रूम के होने से आपकी फैक्ट्री नहीं बन जाएगी, है ना, जहाँ पर काम नहीं होगा फैक्ट्री से आउटलेट, वहाँ पर आपको कुछ रॉ मटेरियल भी डालना पड़ेगा, है ना। तो रॉ मटेरियल क्या होता है अपना, Agonist, है ना। तो रिसेप्टर क्या करता है, एक Agonist से आकर के बाइंड करेगा और Agonist से बाइंड करने के बाद क्या हो जाएगा, वो activate हो जाएगा, है ना। Agonist से बाइंड करके क्या हो जाएगा, वो activate होगा, और activate होगा तो फिर वो क्या होगा, अपना रिस्पॉन्स शो करेगा। मतलब Agonist क्या होता है पता ही है आपको कि एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि रिसेप्टर से बाइंड करता है और थेराप्यूटिक इफेक्ट शो करता है या फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट दिखाता है। Agonist यही था, है ना। तो Agonist आएगा और रिसेप्टर से बाइंड करेगा और अपना इफेक्ट दिखाएगा, अकेला रिसेप्टर कुछ नहीं कर पाता है। ओके, एफिनिटी क्या है हमारा, यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट टर्म्स है जो कि टू मार्क्स में आपको पूछे जा सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला है अपना एफिनिटी एंड दूसरा है अपना इंट्रिंसिक एक्टिविटी। तो एफिनिटी क्या होता है कि किसी भी ड्रग का एबिलिटी, क्या एफिनिटी मतलब होता है प्यार, कि ड्रग जो मॉलिक्यूल है उसके अंदर कितना प्यार है कि वो रिसेप्टर से बाइंड कर सकता है, उससे प्यार कितना है उसको। तो वही क्या है हमारा ability of a drug to bind with a receptor, उसको हम लोग एफिनिटी बोलते हैं। अगला है क्या अपना इंट्रिंसिक एक्टिविटी, ये भी टू मार्क्स से क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट है। इंट्रिंसिक एक्टिविटी क्या होता है कि एक ऐसा कैपेसिटी है जिससे कि कोई फंक्शनल चेंज आ जाए, है ना। एफिनिटी में बस क्या हो रहा है कि आके जुड़ रहा है, आके जुड़ रहा है। और इंट्रिंसिक एक्टिविटी में क्या हो गया कि चलो जुड़ गया भाई, अब जुड़ने के बाद कुछ तो गुच्ची गुच्ची होगा उसका, तो फिर वो क्या होगा अपना फंक्शनल चेंज दिखाएगा हमारे रिसेप्टर के अंदर, कुछ फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट आएगा या फिर कुछ activate करेगा। ओके, तो इंट्रिंसिक एक्टिविटी क्या है कि हमारा वैसा कैपेसिटी है जिससे क्या होगा, एक रिस्पॉन्स जनरेट होगा। ओके, और फिर जो इंट्रिंसिक एक्टिविटी है इसको हम लोग मेजरमेंट भी कुछ होता होगा, तो ज़ीरो से लेकर के एक तक इसको नंबर देते हैं। आप लोगों ने भी नंबर दिया होगा अगर आप टीचर होगे कभी तो। तो फिर ये क्या है हमारा कि इंट्रिंसिक एक्टिविटी को हम लोग ज़ीरो से लेकर के एक तक का नंबर असाइन करते हैं, ठीक है, on the basis of activity, कितना ज़्यादा एक्टिव है। जो एकदम इनएक्टिव होगा उसको ज़ीरो दे देंगे, और जो थोड़ा पढ़ने में अच्छा होगा, जो एक्टिव होगा उसको हाईएस्ट एक नंबर मिलता है, ठीक है। तो उसी हिसाब से हम लोग देखते हैं। तो Agonist क्या होता है हमारा, Agonist आपका हाईली एक्टिव है, वो क्या करता है, उसका एफिनिटी भी ज़्यादा है और मैक्सिमम इंट्रिंसिक वैल्यू होता है। क्यों? क्योंकि Agonist आएगा रिसेप्टर पे आकर के बाइंड करेगा और क्या फंक्शनल चेंज दिखा रहा है ना, तो उसकी आई ए की वैल्यू क्या हो जाती है, वन। ये आपको याद करना पड़ेगा कि Agonist में इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होती है, वन होती है। जैसे एग्जाम्पल क्या क्या हमारे Agonist के, एड्रीनलिन, हिस्टामिन, मॉर्फिन, ये सारे हमारे Agonist के एग्जाम्पल्स हैं। अगला है क्या अपना कॉम्पिटिटिव एंटागोनिस्ट। तो कॉम्पिटिटिव एंटागोनिस्ट होता क्या आपको पता ही होगा। एंटागोनिस्ट क्या होते हैं, जो बाइंड कर जाएंगे किसके साथ, रिसेप्टर के साथ बाइंड कर जाते हैं ज़रूर, बट वो क्या दिखाते हैं, कोई भी थेराप्यूटिक एक्शन, कोई भी फार्माकोलॉजिकल एक्शन नहीं दिखाते हैं। तो हमारे इंट्रिंसिक एक्टिविटी के प्रिंसिपल के आधार पे हमने क्या पढ़ा, ज़ीरो से लेकर के एक तक दिखाते हैं। जो अच्छा बच्चा होगा उसको वन दिखाएंगे, मतलब जो एक्टिविटी शो करेगा उसको वन, जो कम शो करेगा उसको थोड़ा सा कम, या फिर जो नहीं करेगा एकदम तो उसको जीरो। तो नहीं करता है एंटागोनिस्ट है ना, तो उसकी इंट्रिंसिक एक्टिविटी क्या होती है, बिल्कुल जीरो होती है, ठीक है। इसके अंदर एफिनिटी ज़रूर होगा लेकिन कोई भी इंट्रिंसिक एक्टिविटी शो नहीं करेगा। एग्जाम्पल है इसका क्या क्या कॉम्पिटिटिव एंटागोनिस्ट का, प्रोपेनोलोल, एट्रोपिन, नैलेक्सोन। ओके, यही सब हमारे एग्जाम्पल हैं कॉम्पिटिटिव एंटागनिस्ट के। और पार्शियल Agonist आपको पता ही है पार्शियल Agonist क्या होता है, जो पार्शियल रिस्पॉन्स दिखाता है, ठीक है, मतलब वो रिस्पॉन्स तो दिखाएगा, Agonist वाला काम तो करेगा, बट एंटागोनाइज करेगा। इसके डेफिनेशन क्या है पार्शियल Agonist का, कि पार्शियल Agonist रिस्पॉन्स तो शो करता है अपना, बट एंटागोनिस्ट एक्टिविटी दिखाता है किसके लिए, antagonist activity to full agonist, मतलब फुल Agonist को अपने एक्टिविटी दिखाने से क्या करता है, ये रोकता है। पार्शियल Agonist आकर के बाइंड कर जाता है और इसकी एफिनिटी तो क्या होती है, आधे से थोड़ा ज़्यादा बाइंड करेगा, आधे से थोड़ा ज़्यादा एक्शन दिखाएगा, बट फुल एक्शन दिखाने से क्या होता है, उसको एंटागोनाइज करता है, मतलब उसको रोकता है फुल एक्शन दिखाने से। तो इसकी एफिनिटी होती है। और फिर कुछ मैक्सिमम इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होती है हमारी, ज़ीरो और एक के बीच में होती है, है ना, क्योंकि ये फुल रिस्पॉन्स नहीं शो कर रहा है इसीलिए एक नहीं कह सकते हैं, और बिल्कुल रिस्पॉन्स भी शो नहीं कर रहा है, क्यों, क्योंकि इसमें कुछ रिस्पॉन्स शो हो रहा है, इसीलिए ज़ीरो से ज़्यादा और एक से कम। ओके, तो ये हुआ अपना पार्शियल Agonist. अब यहाँ पर क्या अपना नोट है कुछ कि पार्शियल Agonist का एफिनिटी ज़्यादा होता है किससे, फुल Agonist से। मतलब अगर आपके पास एक रिसेप्टर प्रेजेंट है और यहाँ पर पार्शियल Agonist है और एक फुल Agonist है, इसका प्यार इस रिसेप्टर के लिए ज़्यादा होगा इससे। क्यों, क्योंकि ये हमारा पार्शियल Agonist क्या है, अपना बैड बॉय है और रिसेप्टर उससे ज़्यादा अट्रैक्ट होगा। अरे फुल Agonist क्या है अपना गुड बॉय है, है ना, तो फिर इसका प्यार इससे ज़्यादा है, इससे ज़्यादा अट्रैक्ट होगा, इसी वजह से इसका ज़्यादा बाउंडिंग होगा और ज़्यादा बाइंडिंग होगा पार्शियल Agonist का, तो फुल Agonist की एक्टिविटी शो नहीं होने देगा। सपोज पांच रिसेप्टर यहाँ पर प्रेजेंट है, चार किसने बाइंड कर लिए, पार्शियल Agonist ने, और फिर फुल Agonist वाला बस एक मिल पाया उसको, एक कुर्सी उसको मिल पाई। तो फिर उससे क्या होता है हमारा कि पार्शियल Agonist की एफिनिटी प्यार ज़्यादा होता है as compare to full agonist, और ज़्यादा बाइंड करेगा पार्शियल Agonist तो फिर आपको फुल Agonist का असर देखने को कम मिलेगा। एग्जाम्पल है इसका क्या, पार्शियल Agonist का, पार्शियल Agonist के एग्जाम्पल है अपने बुप्रीनॉर्फिन, ठीक है। बुप्रीनॉर्फिन 25 गुना ज़्यादा पोटेंट, मतलब ज़्यादा अच्छे से बाइंड करता है किससे, मॉर्फिन से, इसके रिसेप्टर से। मॉर्फिन का जो है हमारा वो क्या है, फुल Agonist फॉर्म में है, ट्रू, ठीक है। और ब्यू ब्यूप्रीनॉर्फिन क्या है हमारा, पार्शियल Agonist है। तो फिर इसी इसका जो एफिनिटी है, इसका जो प्यार है इस रिसेप्टर से, वो 25 गुना ज़्यादा है, वो ज़्यादा आसानी से क्या करेगा, बाइंड करेगा।
अगला टर्म है क्या अपना इनवर्स Agonist. यहाँ पर भी हम वही बात करेंगे, इंट्रिंसिक एक्टिविटी कितना होगा इसका, है ना। तो फिर इंट्रिंस Inverse Agonist में भी क्या होगा, एफिनिटी होगा, ये बाइंड जरूर करेगा लेकिन इसकी इंट्रिंसिक एक्टिविटी क्या होगी, उल्टी होगी। Inverse Agonist कैसे होते हैं, वैसे कंपाउंड होते हैं जो कि रिसेप्टर के साथ बाइंड करके अपना अपोजिट रिस्पॉन्स शो करते हैं। अपोजिट रिस्पॉन्स शो करेंगे तो भाई उसको मतलब काम करने कुछ जा रहा है, करके कुछ और आ रहा है, तो फिर उसको नेगेटिव मार्किंग तो मिलेगा ना, काम गलत करेगा तो। तो फिर बस उसी तरह इसकी इंट्रिंसिक एक्टिविटी क्या होती है, ज़ीरो और माइनस वन के बीच में होती है। ओके, तो यही था हमारा रिसेप्टर ऑक्यूपेशन थेरेपी या थ्योरी कि रिसेप्टर किस तरह से काम करता है। अलग अलग पार्ट में बांटा गया उसको कि Agonist का क्या था हमारा ज़ीरो, Agonist का क्या था, इंट्रिंसिक एक्टिविटी वन था। एग्जाम्पल्स आपको ये सारे थे। कॉम्पिटिटिव एंटागनिस्ट का ज़ीरो था, पार्शियल Agonist का ज़ीरो और वन के बीच में था, Inverse Agonist का ज़ीरो और माइनस वन के बीच में था। अगला अपना मॉडल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मॉडल है, जो कि फाइव मार्क्स के बेसिस पे आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, two state receptor model. ठीक है, तो फिर हमारा two state receptor model कहता क्या है कि रिसेप्टर को जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट है वो दो तरह के पाए जाते हैं। एक कौन से फॉर्म में होता है, एक्टिव फॉर्म में होता है, और एक किस फॉर्म में होता है, इनएक्टिव फॉर्म में होता है। ठीक है, और ये जो एक्टिव और इनएक्टिव फॉर्म है इनके बीच में क्या होता है, इक्विलिब्रियम इंस्टॉल्ड रहता है, मतलब दोनों बराबर मात्रा में रहते हैं। ठीक है, तो वही पहला पॉइंट है क्या अपना कि रिसेप्टर को हम लोग दो तरह से हमारे बॉडी में प्रेजेंट रहता है, एक रहता है क्या एक्टिव फॉर्म, एक रहता है इनएक्टिव फॉर्म, और दोनों के बीच में क्या रहता है, इक्विलिब्रियम मेंटेन्ड रहता है। ठीक है, पहला पॉइंट ये लिखेंगे हम। और अगर आप एग्जाम में पॉइंट वाइज लिख के आओगे ना तो आपके नंबर कोई नहीं काट सकता। ठीक है, तो इस पर आप लोग ध्यान रखना। पहला पॉइंट ये देख लेना। दूसरा पॉइंट क्या है अपना कि Agonist जो है, ठीक है, Agonist क्या करेंगे, बाइंड करेंगे एक्टिव साइट से। ठीक है, क्योंकि उसके प्यार एक्टिव के लिए ज़्यादा है, और फिर एक्टिव साइड से बाइंड करेगा तो फिर Agonist जब बाइंड करेगा तो इक्विलिब्रियम किधर शिफ्ट हो जाएगा, एक्टिव साइड की तरफ। ठीक है, मतलब इधर का मात्रा ज़्यादा होने लगेगा, कॉन्सेंट्रेशन उधर का ज़्यादा होने लगेगा। ठीक है, और जितना ज़्यादा Agonist का कॉन्सेंट्रेशन होगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा, एक्टिव रिसेप्टर होगा, और जितना ज़्यादा बाइंड करेंगे उतना ही ज़्यादा क्या होगा, असर दिखाएगा। और कॉम्पिटिटिव एंटागनिस्ट जो है वो दोनों से बाइंड करते हैं। ठीक है, कॉम्पिटिटिव Agonist क्या होते हैं, वो दोनों से बाइंड करते हैं, एक्टिव से भी इनएक्टिव से भी, दोनों की क्या होती है, इक्वल एफिनिटी होती है। और उसके वजह से इक्वल एफिनिटी मतलब क्या हो गया कि जैसे ये देखो, हमारा ये रिसेप्टर एक्टिव वाला और ये है रिसेप्टर अपना इनएक्टिव वाला, ठीक है। और यहाँ पर है क्या अपना कॉम्पिटिटिव Agonist. ये क्या करेंगे, इससे भी बाइंड करेंगे, इससे भी बाइंड करेंगे, ठीक है। इस तरह से बाइंड करेंगे कि इन दोनों का इक्विलिब्रियम जो है वो मेंटेन रहेगा। सपोज 50 ये है तो 50 इसको भी रहने देंगे, और अगर यही Agonist बाइंड करता है सीधा, तो Agonist बाइंड करता है तो फिर क्या होता है हमारा, इसका मात्रा बढ़ने लगता है एक्टिव साइट पे और रिस्पॉन्स हमारा क्या होता है, शो होने लगता है, ठीक है। और बाइंड करेंगे दोनों तरफ का इक्विलिब्रियम रहेगा, है ना, इक्विलिब्रियम रहेगा तो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं शो होगा, ठीक है। और फिर इस वजह से क्या होता है कि कुछ ही एक्टिव साइट अवेलेबल रहते हैं Agonist से बाइंड होने के लिए। क्यों? क्योंकि सारे जो हम सारा जो है वो कौन बाइंड कर गया है, कॉम्पिटिटिव Agonist आकर के बाइंड कर गया है सारे रिसेप्टर पे, है ना। तो फिर कुर्सी हमारी सपोज 50 कुर्सियाँ थी, उसमें से 40 कुर्सियाँ पे कौन आकर के बाइंड कर गया, कॉम्पिटिटिव Agonist. उससे बाइंड करने से क्या हो गया, 10 कुर्सियाँ ही बची ना, किसके लिए, Agonist के लिए। तो फिर उसका क्या हो गया, हमारा एक्शन जो है वो स्लो हो जाता है, ओके। अगला है क्या अपना Agonist. Agonist की तीसरी पॉइंट क्या है हमारा, Agonist की बस थोड़ी सी एफिनिटी होती है किसके लिए, एक्टिव साइट के लिए, देन आर आई, ठीक है। यही बात है ऊपर वाली बात कि Agonist की प्यार ज़्यादा होता है किसके लिए, एक्टिव साइट्स का लिए as compare to inactive site के लिए। Agonist ज़्यादा किस पे बाइंड करते हैं, एक्टिव साइट पर बाइंड करते हैं, और बस थोड़ा सा ही ज़्यादा प्यार होता है, थोड़ी सी ही ज़्यादा एफिनिटी होती है। और जब बाइंड करेंगे इससे तो फिर हमारा जो इक्विलिब्रियम है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा, किधर, एक्टिव साइट की तरफ, है ना। एक सब मैक्सिमम रिस्पॉन्स भी प्रोड्यूस होता है और फिर उस ड्रग को हम क्या कहते हैं, पार्शियल Agonist, ठीक है। तो यहाँ पर एक डेफिनेशन है, 2 मार्क्स का पूछ सकता है कि पार्शियल Agonist क्या होता है, कि पार्शियल Agonist जो है वो हमारा बाइंड करता है रिसेप्टर के साथ, और रिसेप्टर के साथ बाइंड करके सब मैक्सिमल मतलब मैक्सिमम रिस्पॉन्स नहीं शो होने देता, मैक्सिमम से कम रिस्पॉन्स शो होने देता है, ठीक है। इंट्रिंसिक एक्टिविटी क्या होती है पार्शियल Agonist की, 0 और 1 के बीच में, मतलब मैक्सिमम रिस्पॉन्स 1 हुआ, 1 नहीं शो होने देगा, 1 से कम में रखेगा, 0 से ज़्यादा रखेगा, यही होता है अपना पार्शियल Agonist. और वैसे ड्रग को हम बोलते हैं क्या, पार्शियल Agonist, जो कि सब मैक्सिमल रिस्पॉन्स शो करते हैं। और फिर Inverse Agonist की ज़्यादा एफिनिटी होती है किसके लिए, इनएक्टिव साइट के लिए। क्यों? क्योंकि इनको उल्टा रिस्पॉन्स दिखाना है, उल्टा रिस्पॉन्स दिखाना तो उसको उल्टे जगह पर बाइंड करना पड़ेगा, है ना। तो यही था हमारा two state receptor model. एक बार फिर से उसको रिवाइज कर लेते हैं। Two state receptor model, तो ये जो हमारा रिसेप्टर है वो ऐसा पाया गया है कि वो दो स्टेट में पाया जाता है, ठीक है, इंटरचेंजेबल स्टेट होते हैं। पहला क्या होता है हमारा रिसेप्टर जो एक्टिव रहता है, ठीक है, एक्टिव रिसेप्टर, और दूसरा क्या रहेगा हमारा इनएक्टिव रिसेप्टर। और ये दोनों क्या होते हैं अपने इक्विलिब्रियम में रहते हैं जब इस पर कोई भी ड्रग आकर के बाइंड नहीं करता है तो, ठीक है। जब Agonist बाइंड करेगा तो वो किससे बाइंड करेगा, एक्टिव साइट से, एक्टिव रिसेप्टर से। क्यों? क्योंकि उसका एफिनिटी एक्टिव रिसेप्टर के लिए ज़्यादा है, और फिर इसका जो इक्विलिब्रियम है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा, इधर ज़्यादा हो जाएगा, और फिर इससे क्या होगा, हमारा रिस्पॉन्स जनरेट हो जाएगा, ठीक है। और अगर कॉम्पिटिटिव एंटागोनिस्ट है वो उसकी एफिनिटी इसके लिए भी उतनी ही है और इसके लिए भी उतनी ही है, और ये क्या करेगा, इक्विलिब्रियम हमारा मेंटेन रहेगा, इक्विलिब्रियम हमारा मेंटेन रहेगा 50-50 का फॉर एग्जांपल मेंटेन रहेगा, और फिर हमारा कोई भी रिस्पॉन्स जनरेट नहीं होगा। अगला है क्या अपना, लेकिन कुछ ही जगह बचेंगे हमारे एंट Agonist के बाइंड होने के लिए। सपोज 40 कुर्सियाँ इसने ले ली, किसने, कॉम्पिटिटिव Agonist ने, तो Agonist को बाइंड करने के लिए कितनी कुर्सियाँ बची, बस 10 कुर्सियाँ, तो फिर वहाँ पर ही ये बाइंड करेंगे, ओके। अगला है क्या अपना Agonist बस ज़्यादा एफिनिटी दिखाता है किसके लिए, एक्टिव साइड रिसेप्टर के लिए देन इनएक्टिव के लिए, और इक्विलिब्रियम किधर शिफ्ट हो जाएगा हमारा, इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा और रिस्पॉन्स जनरेट होता है, ठीक है। पार्शियल Agonist का डेफिनेशन क्या होगा हमारा, एक सब मैक्सिमल रिस्पॉन्स प्रोड्यूस होता है, और ड्रग को हम क्या बोलते हैं, पार्शियल Agonist. और Inverse Agonist क्या करेंगे, क्योंकि उसको उल्टा रिस्पॉन्स दिखाना है। Agonist कहाँ बाइंड कर रहा था, Agonist बाइंड कर रहा था किधर, रिसेप्टर के एक्टिव साइट पे, और Inverse Agonist कहाँ बाइंड करेगा, हमारे इनएक्टिव साइट पे, क्योंकि उसको उल्टा असर दिखाना है। तो यही था हमारा two state receptor model. अगला है क्या अपना नेचर ऑफ रिसेप्टर, कि अब हम समझेंगे कि रिसेप्टर किस तरह का होता है, क्या क्या उसमें माइक्रोमोलिक्यूल्स प्रेजेंट रहते हैं। हमने इतना तो जान लिया कि रिसेप्टर ये करता है, रिसेप्टर में ये बाइंड होते हैं, ये वो बाइंड होते हैं। अब देखना है रिसेप्टर किस चीज़ से मिलकर के बना हुआ है। तो इसमें भी हमारे टोटल 5 पॉइंट्स हैं, 4 ही पॉइंट्स हैं, ठीक है। नेचर ऑफ रिसेप्टर, कि रिसेप्टर क्या है हमारे, मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं। किस चीज़ के बने हुए हैं वो, या तो प्रोटीन हो सकते हैं, न्यूक्लिक एसिड हो सकते हैं, है ना, ये सारे हमारा क्या हो सकते हैं, receptors हो सकते हैं, मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं। मोलिकुलर क्लोनिंग एक सब्जेक्ट है, एक टॉपिक है, जिससे कि हम लोग इस रिसेप्टर का स्ट्रक्चर और उसका प्रॉपर्टीज़ पढ़ सकते हैं, ठीक है। मॉलिक्यूलर क्लोनिंग से हमने बहुत आसानी हो गया है रिसेप्टर के बारे में जानना कि रिसेप्टर किस चीज़ से बना हुआ है। प्रोटीन्स में भी आपको पता ही हो कितने तरह के होते हैं, छोटे छोटे अमाइनो एसिड्स से होते हैं, अलग अलग तरह के, एसेंशियल नॉन एसेंशियल बहुत सारे हैं, है ना। तो फिर मॉलिक्यूलर क्लोनिंग से हम लोग रिसेप्टर का स्ट्रक्चर और उसका क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। और फिर रिसेप्टर को हम लोग कैसे डिटरमाइन करते हैं, बेसिकली दो तरह के, लिपोफिलिक रिसेप्टर हो सकता है या हाइड्रोफिलिक होगा, है ना। लिपोफिलिक मतलब क्या होगा, लिपिड सॉल्यूबल, लिपिड सॉल्युबल रिसेप्टर हो सकता है या वाटर सॉल्युबल रिसेप्टर हो सकता है, दो ही तरह का हो सकता है ना, ठीक है। लिगेंड जो है वो बाइंड करेगा एक साइड में रिसेप्टर के और फिर कुछ चेंज दिखाएगा, कन्फर्मेशनल चेंज दिखाएगा, है ना। लिगेंड क्या हुआ हमारा, लिगेंड कोई भी ऐसा मॉलिक्यूल होता है जो कि क्या दिखाता है, एफिनिटी दिखाता है कि बाइंड करने की एफिनिटी होती है उसके अंदर, ठीक है। लिगेंड एक ऐसा मॉलिक्यूल होता है। लिगेंड आएगा, सपोज Agonist आया, लिगेंड Agonist भी है, एंटागनिस्ट भी है, सारे लिगेंड ही है जो आकर के जो एफिनिटी दिखाते हैं उनको हम लिगेंड्स कहते हैं, ठीक है। तो लिगेंड आया और यहाँ पर आकर के बाइंड किया, बाइंड किया, Agonist बाइंड किया करेगा तो क्या दिखाएगा, कुछ एक्शन दिखाएगा, कुछ इफेक्ट दिखाएगा, कुछ कन्फर्मेशनल चेंज लाएगा, है ना। तो बस यही है हमारा नेचर ऑफ रिसेप्टर कि रिसेप्टर कैसे है हमारे, मैक्रोमोलिक्यूल्स है, क्या क्या हो सकते हैं, किस चीज़ से बने हो सकते हैं, प्रोटीन से, न्यूक्लिक एसिड से, और मॉलिक्यूलर क्लोनिंग से हम लोग उसका स्ट्रक्चर और क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। दो तरह के रिसेप्टर होते हैं हमारे, कौन कौन से, लिपोफिलिक, हाइड्रोफिलिक, ओके। तो लिगेंड जो है वो बाइंड करेगा और कुछ कुछ कन्फर्मेशनल चेंज देगा हमारे बॉडी के अंदर, ओके। अब देखते हैं अपना कुछ छोटे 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 डेफिनेशंस, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला है कि अपना साइलेंट receptors, तो ये वैसे साइट है जो कि बाइंड करेंगे कुछ स्पेसिफिक ड्रग्स के साथ, ठीक है। साइलेंट बाइंड तो कर जाएंगे लेकिन कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिखाएंगे, ये वैसे रिसेप्टर है। इसके पास मतलब जगह तो है बहुत, ये काम करने लायक योग्य भी है, बट ये अपनी योग्यता नहीं दिखाता, ओके। क्यों? ये आया यहाँ पर बाइंड करेगा साइलेंट रिसेप्टर से, लेकिन कोई भी फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स या फिर कंफर्मेशनल चेंज नहीं शो करेगा। यही होता है अपना क्या, साइलेंट receptors. तो रिसेप्टर का डेफिनेशन क्या कह सक-, कह सकते हैं हम, दो नंबर के हिसाब से अगर पूछा जाए या फिर एक नंबर में, कि रिसेप्टर हमारे वैसे बाइंडिंग साइट है जो कि कोई जनरल रिस्पॉन्स शो कर सकते हैं, कि वैसे बाइंडिंग साइट है जो कि क्या रिस्पॉन्स जो शो कर सकते हैं, क्या रिस्पॉन्स, अगर उसमें कोई आकर के लिगेंड आकर के कोई बाइंड कर जाएगा तो फिर वो अपना रिस्पॉन्स शो कर सकते हैं। तो यही है अपना रिसेप्टर। एंड टू मार्क्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लेते हैं जो आपके एग्जाम में आने ही आने हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि अपना drug action and drug effect, effect की स्पेलिंग गलत है, ई है यहाँ पे। ड्रग एक्शन क्या होता है? सबसे पहले वहाँ पर क्या होगा, एक्शन होगा, नाम से समझ लो, ड्रग का एक्शन और ये ड्रग का इफेक्ट, क्या इफेक्ट दिखाएगा, ओके। एक्शन में क्या होता है कि कॉम्बिनेशन होगा ड्रग का अपने रिसेप्टर के साथ, बस एक्शन में यही है, आया ड्रग अपने रिसेप्टर के साथ बाइंड किया और फिर क्या हो गया हमारा, कुछ कन्फर्मेशनल चेंज आएगा।
यही है एक्शन, धड़ाम से एक्शन दिखाया। और फिर Agonist में यही होता है, क्या होता है कि आएगा, बाइंड करेगा और कुछ कन्फर्मेशनल चेंज दिखाएगा, यानी फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स देगा। और एंटागनिस्ट के केस में ड्रग एक्शन क्या होता है कि कन्फर्मेशनल चेंज होने से रोकता है, है ना। एंटागोनिस्ट वही करते हैं ना कि रिसेप्टर के साथ बाइंड करते हैं और फिर रिसेप्टर के फार्माकोलॉजिकल एक्शन को शो नहीं होने देते हैं। ओके, तो ये हो गया ना एंटागनिस्ट कि कन्फर्मेशनल चेंज को नहीं होने देगा रिसेप्टर में। और Agonist में क्या करेगा, आके बाइंड करेगा और फिर कन्फर्मेशनल चेंज कराएगा। यही है एक्शन, एक्शन कर रहा है, एक्ट कर रहा है उस पर। अगला क्या अपना इफेक्ट। चलो बाइंड तो हो गया भाई, अब क्या करेगा, वहाँ पर कुछ बायोलॉजिकल फंक्शन होगा। ओके, तो उससे क्या होगा, हमारा कुछ ड्रग के एक्शन की वजह से कुछ कंसिक्वेंसेज होंगे। सबसे पहले मतलब वहाँ पर जुड़ेगा, फिर वहाँ पर कुछ केमिकल चेंजेस आएंगे, फिर वहाँ पर क्या होगा कि आसपास वाले रिसेप्टर को सिग्नल्स देगा। ठीक है, तो ड्रग इफेक्ट क्या हो गया कि बाइंड करने के बाद की प्रक्रिया कि क्या हो रहा है उस रिसेप्टर के साथ। एक्टिवेट तो कर दिया, ड्रग एक्शन में क्या हो रहा था, एक्टिवेशन, और ड्रग इफेक्ट में क्या हो गया, एक्टिवेट तो हो गया भाई, अब क्या करेगा ये, तो यही है अपना ड्रग इफेक्ट। ठीक है, अल्टीमेट चेंज होता है कहाँ, हमारे बायोलॉजिकल फंक्शन में, जिससे कि हमारा ड्रग एक्शन का एक कंसिक्वेंस है, आगे के स्टेप्स हैं। ओके, कुछ इंटरमीडिएट स्टेप्स भी आते हैं। अगला है अपना क्या, most important topic, transducer mechanism. और ट्रांसड्यूसर मैकेनिज्म में क्या है अपना, पांच तरह के कुछ रिसेप्टर के चैनल्स होते हैं कि क्या-क्या मैकेनिज्म है जिससे कि रिसेप्टर अपना रिस्पॉन्स शो करता है। ओके, जैसे हमने पढ़ा था कि ड्रग एक्शन में क्या हो रहा है, आके बाइंड कर रहा है, एंड ड्रग इफेक्ट में क्या होगा कि आकर के कैसे असर दिखाएगा, तो वही हम पढ़ेंगे इसमें ड्रग इफेक्ट। ओके, कि पांच तरह से उसको क्लासीफाई किया गया है। पहला है कि अपना G protein coupled receptor, ion channel, इन तरह से हमारा एक्शन के बाद वाला जो स्टेप होता है कि बाइंड तो कर गया, अब क्या-क्या होगा उसके साथ, तो वही हम जानेंगे अगले लेक्चर में। Thank you for watching this video.